फ्रेंड्स, airlines की आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं airlines से जुड़ी कुछ ज़रूरी और बड़ी खबरें। तो चलिए देखते हैं। Airline से पहली बड़ी खबर आ रही है यहाँ पर लुफ्थांसा से। लुफ्थांसा एयरलाइन अपने पैसेंजर्स के लिए ऐसा ऑप्शन लेकर आ रही है जिससे कि पैसेंजर्स को फ्लाइट के दौरान मास्क लगाने की आवश्यकता नहीं रहेगी। जी हाँ फ्रेंड्स, आप सही सुन रहे हैं। लुफ्थांसा एयरलाइन अपने कस्टमर को अच्छा एक्सपीरियंस देने के लिए इसने इस ऑप्शन को एक सितंबर से लॉन्च किया है, जहां पर यदि कोई पैसेंजर्स पीसीआर टेस्ट कराकर ट्रैवल करता है और वह पीसीआर टेस्ट 48 आवर से पहले का नहीं होता है तो वह फ्लाइट में यात्रा के दौरान बिना मास्क लगाए भी ट्रैवल कर सकता है। अगली बड़ी खबर आ रही है यहाँ पर वर्जिन अटलांटिक से। वर्जिन अटलांटिक अपने पैसेंजर्स के लिए यात्रा के दौरान इंश्योरेंस पॉलिसी लेकर आ रही है। यदि कोई भी यात्री फ्लाइट की यात्रा के दौरान या फिर उसके बाद भी कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव हो जाता है तो उस पैसेंजर्स को वर्जिन अटलांटिक airlines कंपनी की तरफ से पाँच लाख डॉलर की इंश्योरेंस पॉलिसी दी जाएगी। वर्जिन अटलांटिक के द्वारा इस ऑफर को 24 अगस्त 2020 से 31 मार्च 2021 तक रखा गया है। इस पीरियड में कोई भी पैसेंजर यदि ट्रैवल करता है तो उसको फ्री इंश्योरेंस मिल जाएगी। आपको बताना चाहेंगे कि वर्जिन अटलांटिक भी अपनी सेवाएं भारत के लिए सितंबर महीने से शुरू करने वाली है। अगली बड़ी खबर आ रही है यहाँ पर एयर इंडिया एक्सप्रेस की तरफ से। एयर इंडिया एक्सप्रेस ने सिंगापुर के लिए अपनी टिकट की बुकिंग शुरू कर दी है। यदि आप सिंगापुर जाना चाहते हैं तो यहाँ पर एयर इंडिया एक्सप्रेस की वेबसाइट पर जाकर आप अपने टिकट की बुकिंग कर सकते हैं। इसके अलावा सिंगापुर से भी भारत के अलग-अलग शहरों के लिए फ्लाइट की टिकट की बुकिंग शुरू हो गई है। एयर इंडिया एक्सप्रेस की ये उड़ानें सिंगापुर से ट्रिची, चेन्नई, विजयवाड़ा, हैदराबाद, बेंगलुरु, कोची और मदुरई को रहने वाली है। अगली बड़ी खबर आ रही है यहाँ पर एयर इंडिया से। यदि आप इंटरनेशनल फ्लाइट के माध्यम से दिल्ली एयरपोर्ट पर या फिर मुंबई एयरपोर्ट पर आते हैं तो यहाँ पर एयर इंडिया आपको देश के छोटे एयरपोर्ट से भी कनेक्ट करने का काम कर रही है। इसकी जानकारी खुद एयर इंडिया ने अपने Twitter हैंडल अकाउंट से ट्वीट करके दी है, जहां पर एयर इंडिया ने बताया है कि यदि आप कनाडा से आते हैं तो आप दिल्ली एयरपोर्ट पर आने के बाद भी अपने दूसरे राज्य के एयरपोर्ट पर भी ट्रैवल कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर भी यहाँ पर एयर इंडिया की तरफ से आ रही है। एयर इंडिया ने यहाँ पर पेरिस के लिए और अधिक उड़ानों को शुरू कर दिया है। एयर इंडिया की ये उड़ानें सप्ताह में तीन दिन रहने वाली है। यहाँ पर दिल्ली से इसकी ये उड़ान सप्ताह के बुधवार और रविवार को रहेगी, तो वहीं चेन्नई से इसकी उड़ान शुक्रवार को रहने वाली है। एयर इंडिया की ये नई एडिशनल उड़ानें 2 सितंबर से लेकर 2 अक्टूबर के बीच में रहने वाली है। इसके लिए आप एयर इंडिया की वेबसाइट पर जाकर टिकट की बुकिंग कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर आ रही है यहाँ पर इंडिगो से।
इंडिगो के सीईओ रोनोजॉय दत्ता ने एक इंटरव्यू में ये बताया है कि इंडिगो एयरलाइन 2022 तक प्रॉफिट में नहीं आने वाली। उन्होंने बताया है कि इंडिगो एयरलाइन इस समय अपने मौजूदा कैपेसिटी की 32 परसेंट की कैपेसिटी पर ही अपनी उड़ानें भर रही है और अगले साल तक इस लिमिट को ज़्यादा से ज़्यादा 75 परसेंट तक पहुंचाया जा सकता है। उन्होंने बताया कि कोरोना वायरस महामारी बीमारी से एयरलाइन सेक्टर में डिमांड पूरे तरीके से ख़त्म हो गई है और इसको रिकवर होने में समय लगेगा, जिस कारण से airlines को इस समय प्रॉफिट में नहीं लाया जा सकता और इसको प्रॉफिट में लाते लाते 2022 तक का समय आ जाएगा। एयरलाइन से अगली बड़ी खबर आ रही है यहाँ पर यूएई से। भारत की विस्तारा airlines भी यूएई के लिए अपनी उड़ानों की शुरुआत कर सकती है। आपको बताना चाहेंगे कि भारत से आईपीएल मैच यूएई में शिफ्ट हो गया है, जिसके बाद अभी ये उम्मीद जताई जा रही है कि यूएई के साथ चलने वाला एयर बबल्स अब इकतीस अगस्त से और आगे समय तक बढ़ सकता है। प्राप्त जानकारी के अनुसार विस्तारा की ये उड़ानें बेंगलुरु और मुंबई भारत के दो शहरों से शुरू हो सकती है। फ्रेंड्स, आने वाले समय में यूएई जाने वाले लोगों की डिमांड और बढ़ सकती है, जिसको देखते हुए ही विस्तारा एयरलाइन अपनी उन उड़ानों को शुरू करने की प्लानिंग कर रही है। अगली बड़ी खबर आ रही है यहाँ पर अमृतसर और लंदन के लिए डायरेक्ट उड़ानों को लेकर। भारत के शहर अमृतसर से लंदन के हीथ्रो एयरपोर्ट के लिए डायरेक्ट उड़ानों की शुरुआत करने की मांग काफ़ी लंबे समय से चल रही थी। इसको देखते हुए ही अब जाकर एयर इंडिया ने अमृतसर से डायरेक्ट उड़ान लंदन के हीथ्रो एयरपोर्ट के लिए शुरू कर दी है। एयर इंडिया की उड़ान सप्ताह में एक दिन यानी कि सोमवार को रहने वाली है। इसकी शुरुआत 24 अगस्त से लेकर सितंबर महीने के लास्ट तक रहने वाली है। अगली और आखिरी खबर आ रही है यहाँ पर अमीरात से। अमीरात यहाँ पर दुबई से अमेरिका के छह शहरों के लिए डायरेक्ट उड़ानें शुरू कर चुकी है। अमेरिका के इन छह शहरों के नाम है Boston, Chicago, Los Angeles, New York, Washington और ह्यूस्टन। अभी के लिए आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। फ्रेंड्स, इसके अलावा यदि आप airlines की रेगुलर न्यूज़ से अपडेट रहना चाहते हैं तो आप इंडियन फ्लाइट स्टेटस पर ज़रूर विजिट करें और हमें दूसरे सोशल मीडिया चैनल पर भी ज़रूर फॉलो करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ पर हम नई जानकारियाँ आप लोगों के लिए शेयर करते रहते हैं।